हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। मैं संग्राम सिंह आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं aarambh study में। तो आज तारीख है पंद्रह जुलाई और वक्त हो चुका है दस का दम देखने का, जिसमें हम डिस्कस करते हैं top ten daily current affairs M C Q और इसके थ्रू कवर करेंगे अपने most important current affairs of the previous day. तो इस पूरी वीडियो मेरे साथ अंत तक बने रहिएगा। चलिए पढ़ते हैं। तो अपने क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं कुछ इंस्ट्रक्शन देना चाहूँगा। तो इंस्ट्रक्शन वही हैं कि जो पहली बार पढ़ रहे हैं उनके लिए as a morning newspaper काम आएगा, और जो असेसमेंट करना चाहते हैं वो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर नोट डाउन करेंगे और फिर इसको कमेंट बॉक्स में बताएंगे कितना उनका हो रहा है। और इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे जाके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहां से इसकी पीडीएफ पा सकते हैं। तो बिना कुछ देरी के चलिए देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन ये है कि which country has excluded India from the Chabahar agreement. तो किसी देश से भारत ने चाबहार समझौता, ये फेमस समझौता है, वो किया था, तो उसने अभी हाल ही में भारत को उस समझौते से बाहर कर दिया है। तो देख लेते हैं क्या है इसका option. Option A Pakistan, option B Nepal, option C America या फिर ऑप्शन डी ईरान। तो इन चारों में से किसने भारत को कर दिया है बाहर? इसका आंसर है ऑप्शन डी ईरान। तो ईरान ने अभी हाल ही में भारत को इस चाबहार समझौते से अलग कर दिया है और इसने बहाना मारा है कि फंडिंग डिले, यानी पैसा धीरे धीरे आ रहा था, हमें इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाना, बट इंडिया की तरफ से पैसे जल्दी नहीं आ रहे थे। अब आपने समझौता कर लिया और पैसे नहीं भेजेंगे तो हम ऐसे प्रोजेक्ट तो रख नहीं सकते। तो इसी बहाने से ईरान ने कह दिया है कि आप इस प्रोजेक्ट से बाहर हो जाओ, और ये भी कहा है कि भविष्य में संभावना हो सकती है कि हम इंडियन की कंपनी को जोड़ सकते हैं अपने में। तो क्या था कि चार साल पहले जब मोदी जी ईरान गए थे तो वहाँ पे उन्होंने साइन किया था इंडिया ईरान के बीच में चाबहार पोर्ट समझौता। पोर्ट ईरान का सबसे मोस्ट important पोर्ट है जो कि इंडिया डेवलप कर रहा था पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट को काउंटर करने के लिए। अब इंडिया को अफगानिस्तान पे अगर एक्सेस चाहिए तो पाकिस्तान के थ्रू लैंड में, अगर लैंड के थ्रू जाना है तो पाकिस्तान से जाना ही पड़ेगा। तो उसके काउंटर में भारत ने ईरान से चाबहार पोर्ट में अपनी डील साइन की थी और उसका एक्सेस मिलना था अफगानिस्तान तक का। तो चाबहार पोर्ट से एक रेल लाइन बनानी थी, कहाँ तक? ईरान मतलब अफगानिस्तान के आसपास तक। तो ये पूरा कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम चार साल पहले एग्रीमेंट हुआ था, तो काफ़ी ज़्यादा डिप्लोमेटिक जीत मानी गई थी इंडिया की। तो अब इस डील को ख़त्म कर दिया गया। तो ये हुआ इसलिए क्योंकि यू एस ने सैंक्शंस लगा दिए चाइना पे और ईरान पे और इन सभी कंट्रीज पे सैंक्शंस लगाता जा रहा है धीरे धीरे। तो जो सबसे बड़े सैंक्शन उसने ईरान पे लगा दिए हैं उसके न्यूक्लियर बनाने के उस पर। तो अब क्या हुआ है कि भारत ने सैंक्शन के कारण तेल लेना बंद कर दिया ईरान से, तो इंडिया ईरान के रिलेशन ख़त्म हो गए अच्छे, और ईरान चाइना के पास जा रहा है। तो अब हुआ यही कि चाइना ने ईरान के साथ पच्चीस साल की चार सौ बिलियन डॉलर की बहुत बड़ी पार्टनरशिप डील करने वाला है। अभी फाइनल नहीं हुआ, अनाउंसमेंट से पहले ही उसने भारत को किनारे कर दिया। तो ये इससे रिलेट करके जियोपॉलिटिक्स में माना जा रहा है कि ऐसा कुछ हो सकता है। तो ये था ईरान जिसने भारत को कर दिया बाहर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस संस्थान ने शुद्ध नामक एक अल्ट्रा वायलेट सैनिटाइजिंग उत्पाद विकसित किया है? तो which institute has developed an ultraviolet sanitizing product called Shuddh. तो कोविड के दौरान हर एक दिन एक ना क्वेश्चन कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड आता ही है। तो आज ये क्वेश्चन है कि किस संस्थान ने शुद्ध नामक एक उत्पाद विकसित किया है जो कि अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग प्रोडक्ट होगा? तो ऑप्शन ए दिल्ली विश्वविद्यालय यानी Delhi university, option B I I T Bombay या फिर आई I T Kanpur और ऑप्शन डी जे एन यू। तो देखते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर आई I T Kanpur है। तो आई I T Kanpur ने डिवाइस एक बनाया जिसको नाम उन्होंने दिया है शुद्ध। तो ये क्या करेगा कि जो आपका रूम है उसको यूवी सैनिटाइजिंग के थ्रू कोविड फ्री बना देगा, मतलब एक प्रकार से सैनिटाइज कर देगा। जैसे अभी देखते हैं कि railway स्टेशन में बसों में और सभी यात्रियों के बैग को सैनिटाइज करते हैं स्प्रे के थ्रू, तो वो एक छोटी सी जगह पे है। तो इन्होंने आई I T Kanpur के लोगों ने एक शुद्ध नामक डिवाइस बनाया जिससे पूरे कमरे को ये सैनिटाइज कर देंगे। तो ये एक स्मार्टफोन ऑपरेटेड होगा और ये सारी इसकी डिटेल्स में दी हुई है। तो बेसिकली ये कितना करेगा, तो टेन बाई टेन का अगर स्क्वायर फीट का रूम है, पंद्रह मिनट के अंदर अंदर पूरा डिसइंफेक्ट कर देगा। तो अब वो कोविड फ्री हो गया। तो ये था शुद्ध, जिसे डेवलप किया है आई I T Kanpur में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which country's prime minister said that there is no real Ayodhya in India? तो जो भारत में ayodhya, बाबरी मस्जिद ये सारा कुछ चलता है, फिर इसके बाद भगवान राम और सरयू नदी, चित्रकूट, श्रीलंका, ये सबको थ्योरी को उसने प्रूव भी गलत कर दिया कि ये गलत है सारा कुछ। और जो ayodhya की बात इंडिया करता है वो ayodhya इंडिया में है ही नहीं, वो ayodhya हमारे देश में है कहीं पे। तो किस देश के प्रधानमंत्री ने ऐसा कहा है? तो ये ऑप्शन ए nepal या फिर मलेशिया या फिर पाकिस्तान या फिर श्रीलंका। तो कहाँ के प्रधानमंत्री ने ये बात की है जिसके बाद विवाद काफी बढ़ गया? तो आंसर देखते हैं। तो आंसर है ए nepal. तो अभी हाल ही में nepal धीरे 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 भारत के खिलाफ काफी बड़े बड़े अटैक करते जा रहा है अपने प्राइम मिनिस्टर ओली के थ्रू। तो जो इंडिया और nepal के बीच में रोटी बेटी का संबंध, इसको उसने बिगाड़ने की कोशिश की है। तो इसी कड़ी में एक और स्टेटमेंट आया के पी शर्मा ओली का कि जो रियल ayodhya है वह ayodhya भारत में है ही नहीं। तो ये क्लेम उन्होंने किया है कि हमारे काठमांडू के पास में एक जगह है उसका नाम ayodhya है, तो वहाँ पे ही था राम, ayodhya के नहीं, मतलब इंडिया के नहीं, वो नेपाली थे। सारी उन्होंने थ्योरी को गलत प्रूव कर दिया। तो इससे मच गया बवाल। बवाल मचने के बाद nepal में खुद उनको nepal में के लोगों ने ही क्रिटिसाइज किया, वहाँ के पॉलिटिशियंस ने क्रिटिसाइज किया, कैसे फालतू की बात कर रहे हो आप, ये सब क्या। अब इसके बाद अब माहौल बिगड़ने के बाद अब बारी आई थी संभालने की। तो फिर वहाँ के फॉरेन मिनिस्ट्री ने क्लैरिफिकेशन दिया कि यह टिप्पणी ayodhya के महत्व और उसके सांस्कृतिक मूल्यों पर बहस करने के लिए नहीं थी। अगर कुछ रिलीजियस हर्ट हुआ है तो ये हमारा ये मोटिव बिल्कुल नहीं था। तो उन्होंने कुछ पैचअप करने की कोशिश की है, तो देखते हैं क्या होता है आगे। तो ये था nepal के पी एम ओली ने कहा कि रियल ayodhya है ही नहीं। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, यानी क्वेश्चन नंबर फोर। तो पहली बार भारतीय railway ने देश की सीमाओं से परे विशेष पार्सल ट्रेन कहाँ भेजी है? यानी गुड्स ट्रेन भारत ने कहीं पे भेजी है, वह मालगाड़ी जिसको हम कहते हैं, वो एक भारत देश से कहीं दूसरे देश में गई है। अभी आप देखते हैं एक राज्य से दूसरे राज्य, एक जिले से दूसरे जिले जाती है, बट एक दूसरे देश ही भेज दी भारत ने। तो कहाँ भेजी? nepal में, या फिर option B Malaysia, option C Pakistan या फिर ऑप्शन डी बांग्लादेश। कहाँ भेजी? तो आंसर है ऑप्शन डी बांग्लादेश। तो बांग्लादेश के बेनापोल नाम एक जगह है, तो वहाँ पे भेजी है चिली यानी मिर्च, सूखी मिर्च भेजी है गुंटूर जिले के रेड्डी पलम एरिया से। तो यहाँ से बांग्लादेश भारत ने भेजी है एक ट्रेन के थ्रू सूखी मिर्च। तो एक काफ़ी बड़ी डेवलपमेंट मानी जा रही है भारतीय railway के थ्रू कि अब गुड्स ट्रेन के थ्रू काफ़ी सामान डिलीवर होगा, जिससे इनके किसानों को ही काफ़ी फ़ायदा होगा। तो जो गुंटूर और इसके आसपास के क्षेत्र को राज्य की में मिर्च की खेती के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, तो एक अपना स्टैटिक का क्वेश्चन ये भी बन सकता है। तो यही एक जो इंडियन railway अपने डेवलपमेंट रिफॉर्म्स में कर रही है, तो उसी में एक अगला कदम है जहाँ पे पार्सल ट्रेन ट्रैफिक जैसा भेज रही है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दो नए इजरायली असॉल्ट राइफल अरद और कार्मेल अब भारत में कहाँ निर्मित होने जा रहे हैं? तो अभी रिसेंटली न्यूज आई कि न्यू इजरायली असॉल्ट राइफल जिसका नाम अरद और कार्मेल है वो भारत में कहीं पे बनाया जाएगा। तो देख लेते हैं कहाँ बनाया जाएगा। Option A Amethi Uttar Pradesh, option B Jabalpur Madhya Pradesh, option C Bhind Madhya Pradesh या फिर ऑप्शन डी लखनऊ उत्तर प्रदेश। तो देखते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी भिंड मध्य प्रदेश। तो जो भिंड का इंडस्ट्रियल एरिया मारन मालनपुर है वहां पे इसे बनाया जाएगा। तो ये किस इनिशिएटिव यानी मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के थ्रू इसराइल की कंपनी इंडिया में ही बनाएगी, यानी जो कि एक तेवर नाम का आर्म्स पहले भी बना रही है। प्लांट दो हज़ार सत्रह में इजरायली वेपन सिस्टम ने सेटअप किया था भिंड मालनपुर में, तो वहीं पे फिर से इसको बनाया जाएगा। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अभी रिसेंटली जो Union Minister of Human Resource and Development M H R D हैं श्री रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने एक ऑनलाइन माध्यम से डिजिटल शिक्षा पर जारी दिशा निर्देश किया है। तो उसको एक इन्होंने नाम दिया है, यानी जो गाइडलाइंस जारी की गई उसको एक नाम के थ्रू गाइडलाइंस को जारी किया गया है। तो उस गाइडलाइंस का क्या नाम है? तो ऑप्शन ए आज्ञा, ऑप्शन बी निर्देश twenty twenty, option C B digital या फिर ऑप्शन डी प्रज्ञता। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी प्रज्ञता। तो अभी हाल ही में हमने देखा कि जब से कोविड नाइन्टीन हुआ तो ऑनलाइन एजुकेशन का काफ़ी बढ़ावा है। छोटी से छोटी स्कूल और बड़ी से बड़ी स्कूलों में सिर्फ ऑनलाइन एजुकेशन के नाम पे पढ़ाई हो रही है। तो इसमें क्या है कि कहीं पे तीन घंटे पढ़ा रहे हैं, कहीं पे बहुत पढ़ा रहे हैं, तो कहीं पे नर्सरी के बच्चों को भी ऑनलाइन पढ़ाया जा रहा है, व्हाट्सएप में पढ़ा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, देखने का है कि कहीं जिनके पास मोबाइल वगैरह नहीं है तो वहाँ पे टेंशन क्रिएट हो रही है, या फिर बच्चे पढ़ाई के नाम पे मोबाइल लेके कुछ और करने लगते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आई है। तो इसको टैकल करने के लिए एक प्लेटफॉर्म यानी एक दिशा निर्देश दिया गया कि आप इतना और इतने टाइम में इतना इतना ही पढ़ाएंगे, तो उसको उन्होंने नाम दिया प्रज्ञता। तो इसमें डिसाइड किया गया कि स्क्रीन टाइम कितना होना चाहिए, मेंटल और फिजिकल स्ट्रेस है डिजिटल लर्निंग का, वो कैसे कोप अप करें, तो ये सारी चीज़ें इस गाइडलाइंस में है। तो ये था प्रज्ञता। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मंगलवार को एक नए आर्थिक गलियारे के हिस्से के रूप में ग्यारह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास कहाँ किया है? तो अभी रिसेंटली नितिन गडकरी जो कि हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने फाउंडेशन स्टोन किया है ग्यारह नेशनल हाईवे प्रोजेक्ट्स का, और उन्होंने कहा है कि ये न्यू इकोनॉमिक कॉरिडोर का एक हिस्सा है। तो कहाँ पे उन्होंने उद्घाटन किया है? तो option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Haryana या फिर ऑप्शन डी तेलंगाना। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी हरियाणा। तो हरियाणा को अलग राज्यों से जोड़ने के लिए, जैसे कि पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उसके जो भी बॉर्डरिंग एरियाज हैं उनसे जोड़ने के लिए ये हाईवे बनाए जाएंगे। इससे क्या होगा कि जो आसपास के किसान हैं उनको बड़ा मार्केट और काफ़ी ज़्यादा फार्मर का डेवलपिंग होगा। तो हरियाणा जो कि एक कह सकते हैं बफर स्टेट है, पंजाब से दिल्ली, उत्तर प्रदेश, ये सारे बड़े बड़े राज्य बीच में हरियाणा पड़ जाता है, तो इसी के लिए ही काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत ने किस देश को आउटडोर फिटनेस उपकरण सौंपे हैं? तो ये आउटडोर फिटनेस इक्विपमेंट किस देश को दिए हैं भारत ने एक सहयोग के तौर पे? Option A Maldives, option B Bangladesh, option C Sri Lanka, option D Bhutan. तो कौन सा है वह देश? तो इसका आंसर ऑप्शन ए मालदीव। तो भारत ने इकसठ आइलैंड जितने भी हैं मालदीव के अक्रॉस, तो वहाँ पे outdoor fitness equipment hand over करते हैं कि आप वहाँ पे डालिए। तो इसकी कीमत क्या होगी? आठ मिलियन यू एस डॉलर के आसपास ये सारे इक्विपमेंट्स हैं। तो ये काफ़ी भले छोटी अमाउंट है बट सिग्निफिकेंट इस कदम है, क्योंकि भारत के चारों तरफ जितने भी पड़ोसी देश हैं भारत के खिलाफ बोल रहे हैं और भारत के खिलाफ एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो उस हिसाब से मालदीव ने भारत को एक समर्थन के तौर पे है। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है कि भारत और मालदीव के बीच में रिलेशंस अच्छे चल रहे हैं फिलहाल। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व युवा कौशल दिवस ट्वेंटी ट्वेंटी की थीम क्या है? तो आज यानी पंद्रह जुलाई को वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे मनाया जाता है। तो इसकी इस साल क्या थीम है? तो option A skills for a resilient youth, option B learning to learn for life and work, option C innovation and sustainability, या फिर option D none of the above. तो इनमें से ये एक थीम ट्वेंटी ट्वेंटी की, बाकी एक ट्वेंटी एटीन और एक ट्वेंटी नाइनटीन की है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी की क्या है थीम, देखते हैं इसका आंसर। आंसर है ऑप्शन ए यानी skills for a resilient youth. तो मनाया जाता है पंद्रह जुलाई को। इसे नामित कब से किया गया? दो हज़ार चौदह में, यानी जनरल असेंबली की मीटिंग में दो हज़ार चौदह में इसको बोला गया कि हम इस दिन ये मनाएंगे। तो इसको मनाने का मेन मोटिव क्या होता है कि इसमें एक्नॉलेज और सेलिब्रेट करते हैं इंपॉर्टेंस जो भी है, इक्विपिंग जो भी यंग पीपल हैं उनको स्किल जो भी है एम्प्लॉयमेंट के लिए, वर्क और एंटरप्रेन्योरशिप के लिए जितना भी स्किल की ज़रूरत है उसके लिए। तो भारत जो कि एक बहुत बड़ा देश है, यहाँ पे युवा के पास डिग्री तो है बट स्किल नहीं है, तो उनके लिए काफ़ी important ये है। इसी तरह और भी जहाँ कहीं है तो उसके लिए, तो कोविड नाइन्टीन के दौरान बहुत लोग इधर उधर पड़े हुए हैं, तो उनके लिए काफ़ी important ये इस बार का है।
तो skills for resilient youth theme के बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो लास्ट क्वेश्चन है, which state has received the elite excellence award twenty twenty. तो किस फील्ड में दिया जाता है और किसको मिला देखेंगे आंसर में, बट देखते हैं पहले इसका option. Option A Kerala, option B Chhattisgarh है, फिर ऑप्शन सी हरियाणा या फिर ऑप्शन डी पंजाब में। तो किसको मिला है ये अवार्ड? तो इस अवार्ड मिला है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ की एक वेबसाइट है जो चीफ मिनिस्टर दर्पण वेबसाइट और एक मोबाइल ऐप बनाया गया था किसके लिए, जो गवर्नमेंट की सूरजी गांव स्कीम है और और भी कई सारी जो स्कीम्स हैं, तो उनके लिए जो वेबसाइट और एक मोबाइल ऐप बनाया गया था, तो उसको मिला है एलिट्स एक्सीलेंट अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी। तो छत्तीसगढ़ की इस वेबसाइट के लिए इसको मिला है। तो किसने दिया है? जो एक प्रेस्टिजियस I T institute है एलिट्स टेक्नोमीडिया न्यू दिल्ली में, तो उसने डिजिटल इंडिया इनिशिएटिव के अंदर छत्तीसगढ़ को ही दिया है। तो ये था एलीट एक्सीलेंट अवार्ड ट्वेंटी ट्वेंटी, किसको मिला है? छत्तीसगढ़ को। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और इसी तरह और भी वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।